नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है राजस्थान और दिल्ली के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। और दोस्तों आपको पहले ही पता चल जाएगा कि ग्रैंड लीग का कैप्टन कौन होगा। जी हाँ दोस्तों, जो ड्रीम टीम होगी ना उसका कैप्टन कौन होगा और वाइस कैप्टन कौन होगा, आप वीडियो पर कमेंट कर कर बताइएगा। और जो भी सही कमेंट करेगा दोस्तों वाइस कैप्टन का, उसके लिए हमारी तरफ से एक हज़ार रुपये का कैश दोस्तों दिया जाएगा, पेटीएम कैश दिया जाएगा डायरेक्ट। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बरसापारा क्रिकेट स्टेडियम गुवाहाटी में मुकाबला खेले जाने वाला है। आमतौर पर अच्छा विकेट है बल्लेबाजी के लिए दोस्तों, लेकिन साथ में ही गेंदबाजों की भी मदद करता है। गेंदबाजों में भी स्पेशल स्पिनर के लिए मददगार दोस्तों ये साबित होता है। आप देखोगे अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच यहाँ पर दो खेले गए हैं, एक पहले बल्लेबाजी करती हुई, एक सेकंड बल्लेबाजी करती हुई। हालांकि दोस्तों इतना बड़ा ये मटेरियल नहीं है हमारे पास, इतना बड़ा सैंपल साइज नहीं है कि यहाँ से डिसाइड कर सकें कि बल्लेबाजी के लिए फेवरेबल होगा या गेंदबाजी के लिए फेवरेबल होगा। फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा दोस्तों ये रिकॉर्ड। तो ये रिकॉर्ड में तो ज़्यादा दोस्तों कुछ नहीं है। आप देखोगे 150 और 150 से नीचे एक बार बना है, जो कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 118 बनाए थे। उसके बाद देखोगे आप वन नाइन्टी एबव, जो कि इंडिया ने दोस्तों दो सौ सैंतीस रन यहाँ पर बनाए थे। बात करें रिसेंट जो मुकाबला खेला गया था यहाँ पर उसके बारे में, टाटा ipl 2023 का ही मुकाबला वहाँ पर यहाँ पर खेला गया था। इसमें आप देखोगे पंजाब किंग्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ संतानवे बनाए थे और राजस्थान रॉयल्स ने ऑलमोस्ट उसे चेस कर लिया था, एक सौ बानवे यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स ने बना लिए थे। आप यहाँ पर देखोगे पेस बॉलर को छः दो आठ विकेट मिले थे और स्पिनर को यहाँ पर मात्र दो विकेट मिले थे। जी हाँ दोस्तों, जो रिसेंट मुकाबला यहाँ पर खेला गया था उसके बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ। और इससे पहले ये वनडे खेला गया था, लेकिन इससे पहले दोस्तों एक टी ट्वेंटी मुकाबला और खेला गया था। इसमें आप देखोगे कि दो सौ सैंतीस इंडिया ने बनाए थे और साउथ अफ्रीका दोस्तों इक्कीस रन मात्र बना पाई थी। यहाँ पर आप देखोगे तो पेस बॉलर को दो विकेट मिले थे सेकंड इनिंग्स में। फर्स्ट इनिंग में पेस बॉलर को कोई विकेट नहीं मिला। वहीं दोस्तों स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट और सेकंड इनिंग्स में एक विकेट, मतलब टोटल तीन विकेट स्पिनर को मिले थे। जैसा कि दोस्तों जहां तक मैंने विकेट के बारे में पढ़ा है और रिसर्च की है तो लग रहा है कि विकेट स्पिनर के लिए थोड़ी सी सपोर्ट कर सकते हैं। हालांकि आपको जो एग्जैक्ट Pitch report आएगी ना वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर मैं अपडेट करूंगा, तो प्लीज़ आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर, और ये आप छोड़ दीजिएगा, आ, मैं आपके लिए थोड़े से स्टेट्स बता देता हूँ, स्टेट्स बता देता हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं हेड टू हेड के बारे में चर्चा कर लेता हूँ। आप देखोगे हेड टू हेड कुल 26 मुकाबले खेले गए हैं, राजस्थान ने 13 और दोस्तों दिल्ली ने 13, मतलब दोनों का 50-50% का मामला है। हालांकि दोनों ही टीमें काफ़ी स्ट्रांग लग रही हैं और दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग है ना एक स्कोर 170 के आसपास यहाँ पर बनना चाहिए। और दोस्तों आफ्टर टॉस मैं Pitch report आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन हमारा कर लीजिएगा। आप यहाँ पर देखोगे जो रिसेंट मुकाबला इन दोनों के बीच खेला गया था लास्ट ईयर, इसमें 160 बनाए थे राजस्थान रॉयल्स ने और दिल्ली ने 18.1 ओवर में 161 बनाकर चेस कर लिए थे। यहाँ पर आप देखोगे तो रविचंद्रन अश्विन 50 रन बनाए थे और उसके बाद देवदत्त पडिक्कल ने 48 रन बनाए थे, यशस्वी जायसवाल ने 19 रन बनाए थे। ट्रेंट बोल्ट और युजवेंद्र चहल को एक एक विकेट यहाँ पर मिला था। मिचेल मार्श नवासी रन, दो विकेट, इंपोर्टेंट प्लेयर हो सकते थे, लेकिन दोस्तों ये खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। इस हफ्ते एक भी मुकाबला ये नहीं खेलेंगे क्योंकि कुछ पर्सनल रीजन से ये बाहर चले गए। इनके बदले में कौन टीम में आएगा दोस्तों उसके बारे में अपडेट मैं Telegram पर कर दूंगा। डेविड वार्नर को दो विकेट मिले, सॉरी बावन रन बनाए। चेतन सकारिया और एंड्रेस नॉर्जे को दो दो विकेट यहाँ पर मिले थे। Mitchell Marsh man of the match रहे थे। जो अगला मुकाबला यहाँ पर खेला गया था दोस्तों आप देखोगे दो सौ बाईस राजस्थान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बनाए थे, दिल्ली ने दो सौ सात बना लिए थे। आप देखोगे दोनों ही मुकाबले, दोनों दोनों मुकाबले हाई स्कोरिंग मुकाबले हुए थे। यहाँ पर आप देखोगे जॉस बटलर एक सौ सोलह शतक लगाई थी, देवदत्त पडिक्कल चौवन रन, संजू सैमसन ने दोस्तों छियालीस रन बनाए थे और उसके अलावा अश्विन दो विकेट, ओबेड मैकॉय एक विकेट और युजवेंद्र चहल एक विकेट। आ, आप देखोगे तो जो टॉप थ्री, जी हाँ दोस्तों, जो टॉप थ्री फोर बल्लेबाज है ना इनके, उन्होंने स्कोर कर कर दिया था। वहीं बात करें दोस्तों दिल्ली के बारे में तो ललित यादव सैंतीस, पृथ्वी शॉ ने दोस्तों सैंतीस बनाए थे, रोवमैन पॉवेल छत्तीस, डेविड वार्नर अट्ठाईस रन। यहाँ पर आप देखोगे रहमान को एक विकेट और खलील अहमद को भी एक विकेट मिला था। इन दोनों को एक एक विकेट मिले थे और जॉस बटलर इसमें मैन ऑफ the match रहे थे। इससे पहले जो मुकाबला था ना दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में खेला गया था, वो आप देखोगे सिमरन हेटमायर, सॉरी एक सौ चौवन बनाए थे दिल्ली ने और एक सौ इक्कीस राजस्थान रॉयल्स बना पाई थी। यहाँ पर आप देखोगे ना आ, तो आप पाओगे सिमरन हेटमायर अट्ठाईस रन, एंड नॉर्जे दो विकेट, अश्विन एक विकेट, अक्षर पटेल बारह रन प्लस एक विकेट। संजू सैमसन को सत्तर रन बनाए दोस्तों इन्होंने, रहमान को दो विकेट और चेतन सकारिया को दो विकेट मिले। यहाँ पर आप देखोगे एक और मुकाबला जो खेला गया था इसमें दोस्तों ज़्यादा प्लेयर नहीं थे आ, तो मैं ज़्यादा यहाँ पर नहीं लाया। तो यहाँ पर एक निष्कर्ष निकलता है, क्या निष्कर्ष निकलता है दोस्तों कि आ, एक तो आप आ, दोस्तों संजू सैमसन को पिक कर लीजिएगा और दोस्तों चेतन सकारिया लगभग कॉमन निकल कर आ रहा है, चेतन सकारिया खेलता हुआ नजर आ जाएगा और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पर हो सकता है। तो एक कुछ प्लेयर है आपको जो इंपॉर्टेंट कुछ कर कर दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट्स के बारे में। तो आप सबसे पहले देखोगे डेविड वार्नर का, राजस्थान के खिलाफ इन्होंने चौदह मुकाबले खेले, चार सौ उनहत्तर रन किए, सत्तर का हाईएस्ट है और दोस्तों तैंतीस का एवरेज है। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है राजस्थान के अगेंस्ट, तो डेविड वार्नर को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद जॉस बटलर दिल्ली के खिलाफ दस मुकाबलों में तीन सौ चार रन किए हैं, एक सौ सोलह हाईएस्ट है और तीस का एवरेज है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
इन प्लेयर को आप अपनी टीम में लेते चलिएगा। मिचेल मार्श खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। और दोस्तों मेरे पास इनके बारे में जो भी अपडेट आएगी ना वो मैं Telegram पर कर दूंगा। उसके बाद एनरिच नॉर्जे, इनका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो। देवदत्त पडिक्कल दोस्तों, देवदत्त पडिक्कल को एनरिच नॉर्जे ने तीन बार आउट किया है ग्यारह बॉलों में। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ग्यारह बॉलों में देवदत्त पडिक्कल को एनरिच नॉर्जे ने तीन बार आउट किया है। तो एक कुछ प्लेयर बैटल आपके लिए ध्यान में रखने योग्य है। उसके बाद जेसन होल्डर का आप देखोगे, अक्षर पटेल ने दोस्तों बारह बॉलों में तीन बार आउट किया है। हालांकि जेसन होल्डर की बल्लेबाजी इतने मायने नहीं रखती है, लेकिन फिर भी एक बार आप देख लीजिएगा, यदि जेसन होल्डर के सामने अक्षर पटेल आते हैं तो उन्हें समस्या आ सकती है। और जबकि पृथ्वी शॉ को दोस्तों ट्रेंट बोल्ट ने पच्चीस बॉलों में दोस्तों तीन बार आउट किया है। तो ट्रेंट बोल्ट पृथ्वी शॉ को परेशान कर सकते हैं। हालांकि पृथ्वी शॉ तो दोस्तों एक हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं। ग्रैंड लीग में आपको कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बहुत शानदार ऑप्शन है। उसके बाद देखोगे आप सरफराज का, रविचंद्रन अश्विन ने दो बार आउट किया दो आ, दो बॉलों में। तो सरफराज को दोस्तों यहाँ पर अश्विन फंसाते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन रिसेंट डोमेस्टिक फॉर्म काफी शानदार रहा है सरफराज का, तो शायद वहां पर सरफराज ना फंसे। अब हम बात करते हैं दोस्तों प्लेयर बैटल के बारे में। अधिकतर प्लेयर बैटल मैं आपके लिए बता चुका हूं, लेकिन आप एक बार फिर भी और देख लीजिएगा। आप यहां पर देखोगे एसएसपी जायसवाल का, आ, तो मार्च तो नहीं खेलेंगे। चेतन सकरिया की छह गेंदों में दो रन मात्र किए हैं और दो बार आउट हुए हैं। जॉस बटलर का दोस्तों नुंगड़ी एंगड़ी के खिलाफ और आ, आप देखोगे यादव के खिलाफ, कुलदीप यादव के खिलाफ जॉस बटलर स्ट्रगल करते हुए नजर आ सकते हैं। नुंगड़ी एंगड़ी का देखोगे सैंतीस गेंदों में इक्यावन किया है, तीन बार नुंगड़ी एंगड़ी ने आउट किया है। वहीं बात करें कुलदीप यादव के खिलाफ तो आप देखोगे यहाँ पर उनतालीस गेंदों में अट्ठावन रन और दो बार आउट किया, तो यहाँ पर परेशानी आ सकती है। जैसा कि मैंने संजू सैमसन का बताया था नॉर्जे के खिलाफ और एंगड़ी के खिलाफ ये भी परेशान हो सकते हैं। देवदत्त पडिक्कल का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। सिमरन हेटमायर का ज़्यादा नहीं है दोस्तों सैंपल साइज, जेसन होल्डर का ही मैं बता चुका हूँ। डेविड वार्नर, अश्विन, अश्विन दोस्तों याद रखिएगा इस मुकाबले में बहुत खतरनाक प्लेयर साबित होने वाले हैं, क्योंकि सामने वाली टीम में जो टॉप ऑर्डर में है ना, तो आपको लेफ्ट हैंडर ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। और लेफ्ट हैंडर को संजू सैमसन बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। यहाँ पर देखोगे संजू सैमसन का, सॉरी अश्विन का डेविड वार्नर के खिलाफ अट्ठावन गेंदों में सत्तावन रन जरूर किए, अड़तालीस गेंदों में सत्तावन स्कोर जरूर किया है, लेकिन दो बार आउट भी किया। यहाँ पर एडम जैम्पा के आप देखोगे चार बॉलों में ग्यारह रन एक बार आउट किया। पृथ्वी शॉ का मैंने ट्रेंट बोल्ट के खिलाफ बताया था, आ, लेकिन आप अश्विन के खिलाफ भी देख लीजिएगा, पांच बॉलों में, सात बॉलों में पांच रन स्कोर किया है और दो बार आउट किया है। उसके बाद मार्च तो आपके लिए खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। और दोस्तों इतनी इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल है नहीं। अब हम थोड़ी सी टीम न्यूज़ के बारे में अपडेट आपके लिए दे देते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे कुलदीप सेन के एम आसिफ की जगह खेलती हुई नजर आ सकते हैं। और उसके बाद जॉस बटलर इंजर्ड हुए थे फिंगर में, हालांकि यदि कोई चेंजेस होगा तो रूट खेलते हुए नजर आ जाएंगे इनकी जगह, लेकिन मेरे हिसाब से इतनी ज़्यादा चोट लग नहीं रही थी। आ, तो देखते हैं दोस्तों जॉस बटलर खेलते हैं या फिर रूट ही खेलेंगे। और दिल्ली कैपिटल्स की दोस्तों चेतन सागर चेतन साकारिया खेलते हुए नजर आ जाएंगे अमन खान की जगह, वहीं मिचेल मार्श नहीं खेलेंगे। तो इनकी जगह दोस्तों कौन खेलेगा उसके बारे में अपडेट आपके लिए। टीम न्यूज हो गई। अब हम प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस देख लेते हैं। यहाँ पर आप देखोगे जॉस बटलर काफी इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें बिल्कुल टीम में ट्राई करिएगा और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की भी अच्छी चॉइस है वो हो जाते हैं। यहाँ पर आप देखोगे 19 रन चौवन रन दो मुकाबले खेले हैं और दोस्तों हेड टू हेड में आपके लिए इनके बारे में बता ही चुका हूँ। यशस्वी जायसवाल आप देखोगे तो 11 रन और चौवन रन रिसेंट अच्छी फॉर्म में है। इनका देखोगे आप तीन मुकाबलों में अट्ठावन रन किए हैं दोस्तों, हेड टू हेड में 19 का एवरेज है। संजू सैमसन अच्छे फॉर्म में है, इंपोर्टेंट ऑप्शन हो जाते हैं दोस्तों कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। आप देखोगे बयालीस रन और पचपन रन दो इनिंग्स इन्होंने खेली हैं। सात मुकाबलों में एक सौ इकसठ रन हेड टू हेड बनाए हैं, छब्बीस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट भी अच्छा है एक सौ इकतालीस का है। दोस्तों जो रिसेंट इनका मुकाबला था ना फोर्टी टू वाला, वो यहीं पर इसी वेन्यू पर खेला गया था, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। वेन्यू पर ज़्यादा किसी ने मुकाबले नहीं खेले। देवदत्त पडिक्कल स्ट्रगल करते हुए नजर आए हैं दोस्त दोनों ही मुकाबलों में, लेकिन दोस्तों कुछ बड़ा परफॉर्मेंस आने वाला है। देवदत्त पडिक्कल प्लेयर बहुत अच्छे हैं दोस्तों, बड़ा परफॉर्मेंस इनसे आने वाला है। यदि जॉस बटलर नहीं खेलते ना तो उनकी जगह ओपन ही करते हुए नजर आ सकते हैं। आप देखोगे छह मुकाबलों में हेड टू हेड एक सौ तिहत्तर रन बनाए हैं, अट्ठाईस का इनका एवरेज है। रियान पराग ज़्यादा इंपोर्टेंट नहीं है, आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। उसके बाद सिमरन हेटमायर, इन्हें आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के हिसाब से हो जाते हैं। स्मॉल लीग में तो आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। जेसन होल्डर आ, दो विकेट और फिर एक विकेट, गेंदबाजी पूरी करेंगे और डेथ ओवर में ये दोस्तों गेंदबाजी करने वाले हैं। उसके अलावा यदि आप देखोगे आ, तो हेड टू हेड में दो मुकाबलों में इक्कीस रन बनाए दोस्तों, वहीं दो पांच मुकाबलों में दो विकेट इन्होंने चटका है। तो मतलब हेड टू हेड में इतना अच्छा दोस्तों इनका परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन फिर भी प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। अश्विन अश्विन का आप यहाँ पर देखोगे दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट निकाला है। हेड टू हेड चार मुकाबले खेले, चार विकेट इन्होंने निकाले हैं। ट्रेंट बोल्ट लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिला, लेकिन इससे पहले शानदार गेंदबाजी की और दो विकेट नहीं मिले। हेड टू हेड में आप देखोगे आठ मुकाबलों में ग्यारह विकेट, शुरुआत में ज़्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। और दोस्तों आप देखोगे सोलह का इनका स्ट्राइक रेट है। बात करें युजवेंद्र चहल के बारे में तो युजवेंद्र चहल ने एक विकेट निकाला लास्ट मुकाबले में, इससे पहले चार विकेट, लेकिन ये विकेट पर यदि स्पिनर को थोड़ी सी ही मदद मिलती है ना तो युजवेंद्र चहल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों युजवेंद्र चहल को आप अपनी टीम में ट्राई कर कर रखिएगा। हेड टू हेड आठ मुकाबलों में पांच विकेट इन्होंने निकाले। के एम आसिफ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रसिद्ध कृष्णा खेलेंगे तो अपडेट मैं Telegram पर आपके लिए कर दूंगा। चलिए बात करते हैं दिल्ली के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे डेविड वार्नर के बारे में। डेविड वार्नर का आप देखोगे दोनों ही मुकाबलों में स्टार्ट मिला है, हालांकि एक मुकाबले में तो उन्होंने फिफ्टी लगाई है, लेकिन इसके बाद इन्होंने सैंतीस रन बनाए। यहाँ पर आप देखोगे चौदह मुकाबलों में चार सौ उनहत्तर रन है, छत्तीस के एवरेज, एक सौ अट्ठाईस का स्ट्राइक रेट, जो कि मैं आपके लिए ऑलरेडी बता चुका हूँ। Prithvi Shaw hit and miss वाले प्लेयर हैं दोस्तों, आप चाहो तो इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अपनी टीम में दे सकते हो। आप देखोगे यहाँ पर सात मुकाबलों में सात रन, फिर बारह रन, हेड टू हेड आठ मुकाबलों में एक सौ पैंसठ रन है, बीस का एवरेज है, एक सौ तीस का स्ट्राइक रेट है। इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं ग्रैंड लीग के हिसाब से। स्मॉल लीग में आप चाहो तो इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। मिचेल मार्श खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। उसके बाद आप देखोगे सरफराज खान, आ, सरफराज खान तीस रन और चार रन। आ, दोस्तों सरफराज खान के बारे में बता दूं मैं इनका। आ, दोस्तों अभी रिसेंट डोमेस्टिक में काफ़ी शानदार इनका परफॉर्मेंस रहा है। जी हाँ दोस्तों, रिसेंट डोमेस्टिक में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा है। सरफराज खान को आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आपको इंपोर्टेंट पिक ही हो सकते हो। उसके बाद राहुल रोसो, ज़्यादा इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया। रामन पॉवेल अब शायद खेलती हुई नजर आ जाए मिचेल मार्श की जगह। मिचेल मार्श नहीं खेलेंगे तो रामन पॉवेल आपके लिए खेलती हुई नजर आ जाएंगे। अमन हाकिम कलीम ग्रैंड लीग की चॉइस है दोस्तों। राहुल रूसो आपको स्मॉल लीग की चॉइस हो जाता है। राहुल रूसो को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, अभी रिसेंट काफ़ी अच्छे फॉर्म में हैं। उसके बाद यदि आप देखोगे तो अक्षर पटेल इंपोर्टेंट प्लेयर हैं दोस्तों, नोट करिएगा। और ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जो मैं ड्रीम टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन बता रहा था ना, वो अक्षर पटेल हो सकते हैं। अब क्यों हो सकते हैं दोस्तों? क्योंकि बल्लेबाजी तो ये शानदार कर ही रहे हैं पिछले कुछ समय से। उसके अलावा गेंदबाजी में यदि विकेट से थोड़ी भी मदद मिलती है ना तो आपको बहुत प्रभावशाली गेंदबाज नज़र आ जाएंगे। और सेकंड बात दोस्तों, इन्हें थोड़ा टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी के लिए दोस्तों प्रमोट किया जाना चाहिए। यदि इन्हें टॉप ऑर्डर में प्रमोट करते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्टफुल प्लेयर साबित हो सकते हैं। आप देखोगे नौ मुकाबलों में एटी थ्री रन है इनके, बारह के एवरेज है। वहीं बात करें गेंदबाजी से, तेरह मुकाबलों में दोस्तों बारह विकेट भी इन्होंने चटकाए। कुलदीप यादव आप देखोगे रिसेंट इतना कुछ खास नहीं, दो मुकाबलों में एक विकेट है। यहाँ पर आप देखोगे हेड टू हेड सात मुकाबलों में सात विकेट हैं, इक्कीस का एवरेज है। चेतन सकारिया आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे। आप देखोगे चेतन सकारिया का जीरो विकेट और दोस्तों फिर दो विकेट। यहाँ पर आप देखोगे हेड टू हेड एक मुकाबला खेला है, उसमें विकेट नहीं नहीं मिला था। खलील अहमद इंपोर्टेंट है, लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, वो मैं टाइप नहीं कर पाया। इससे पहले दो विकेट इन्होंने निकाले थे। इनका देखोगे आप तो आ, टोटल ipl के दस मुकाबले खेले हैं और दोस्तों लास्ट सीजन में खेले थे और सोलह विकेट इन्होंने। इंपोर्टेंट बॉलर हैं दोस्तों, आपको बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे पावर प्ले में। उसके बाद देखोगे एनरिच नॉर्जे का आ, दो विकेट और दोस्तों यहाँ पर एक खेले नहीं थे। यहाँ पर आप देखोगे ipl दो हज़ार टोटल इकतीस मुकाबले खेले, पैंतालीस विकेट निकाले हैं दोस्तों। इंपोर्टेंट प्लेयर है नॉर्जे, आप आ, इन्हें पिक कर कर बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई चल सकते हो और ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। तो चलिए बात करते हैं हमारी टीम के बारे में। तो टीम के बारे में चर्चा करें उससे पहले दोस्तों आप My Fab11 में डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर RAJ123 आपके लिए कोड डालना है दोस्तों। जैसे ही आप कोड डालोगे आपके लिए सौ रुपये का कैश बोनस यहाँ पर मिल जाएगा। बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार जरूर इसे ट्राई कर कर देखिए। अब इस पर खेलने के लिए मैं क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, यदि ये आप एक हाई इन्वेस्टर हो ना तो आपको दोस्तों कुछ नहीं करना, इस पर खेलना है लो एंट्री फीस में।
और लो कंपटीशन भी है और लो एंट्री फीस। यदि आप दोस्तों अभी अभी ज्वाइन किया है तो आप यहाँ पर पाँच रुपये से भी खेल सकते हो। उसके बाद आपके लिए फ्री गिव अवे भी हमने रखा है, तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों। चलिए बात करते हैं इसके टीम के डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू के बारे में। आ, तो आप देखोगे यहाँ पर जॉस बटलर, संजू सैमसन और सरफराज खान, तीनों को मैंने ट्राई किया है। ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में बात करें, डेविड वार्नर है, यशस्वी जायसवाल है, पृथ्वी शॉ ट्राई किया। उसके बाद अक्षर पटेल है दोस्तों, जेसन होल्डर है, आ, और आप देख सकते हो यहाँ पर युजवेंद्र चहल है, एनरिच नॉर्जी और ट्रेंट बोल्ट। दोस्तों ये मैंने टीम रखी है। कैप्टन मैंने अभी अक्षर पटेल को, वाइस कैप्टन जॉस बटलर को रखा है। अक्षर पटेल मुझे ड्रीम टीम का कैप्टन लगता है दोस्तों, और वाइस कैप्टन आपको कौन लगता है मुझे वीडियो पर कमेंट कर कर जरूर बताइए। जिसका भी वाइस कैप्टन सही बैठा ड्रीम टीम का, उसको हमारी तरफ से दो हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सॉरी एक हज़ार का पेटीएम कैश दिया जाएगा। तो आप भी कमेंट कर सकते हो और विनर का नाम अनाउंस हमारे टेलीग्राम चैनल पर किया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो ऑप्शन आपके लिए कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी का डेविड वार्नर है, संजू सैमसन है दोस्तों। आपके लिए दो ऑप्शन और बेहतरीन है। आपको जो फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन मिलेंगे ना, वो हमारे टेलीग्राम चैनल टेलीग्राम चैनल पर आफ्टर टॉस अपडेट कर दिए जाएंगे। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।